वंदे मातरम। badlapur Incident जो होता है उसके बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपके बच्चे चार साल, छः साल, आठ साल के जो बच्चे जा रहे हैं कितने सुरक्षित हैं। थाने के पास पड़ता है बदलापुर, लगभग पैंतीस किलोमीटर दूरी होगी, मुंबई से अड़सठ किलोमीटर पड़ता है। आपके जब बच्चे स्कूल में हैं क्या वो सुरक्षित हैं, ये समझना आपको इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो यंग पेरेंट्स की बात है ना, हम ये बहुत बड़ा स्कूल है वहाँ का, वहाँ पर कुछ उपद्रवी भी आ गए। ये बात है पाँच छः छः दिन पहले की, जब पाँच दिन स्कूल बंद रहे, उसके बाद आज पेरेंट्स, कुछ पेरेंट्स उस स्कूल के गेट पर पहुंचते हैं। साफ सफाई करने वाला जो है उनका क्या पुलिस वेरिफिकेशन नहीं होता है, इनकी क्या जानकारी होती है, कहाँ से आते हैं, कौन लगाते हैं, क्या होता है। तो ये जब हुआ वहां पर, तो वहां पर पेरेंट्स पहुंचे, उसके बाद एक बहुत बड़ा विरोध किया, फिर रेलवे लाइन को जाम किया है। लेकिन उसके सबसे इसमें कंसर्न क्या है, जो आपके लिए कंसर्न है, हर पेरेंट के लिए कंसर्न ये है कि हमारे बच्चों को घर में ही आपको शिक्षा देना पड़ेगी कि वो बताएं अगर कोई भी चीज ऐसी होती है। लेकिन मॉलेस्टेशन चार साल की दो बच्चियों के साथ जब ये होता है, कितनी हवस भरी हुई है, क्या है ये लोग, जानवर हो गए। और इसके बाद वहां पे पुलिस ने ठीक है सस्पेंड कर दिया, वहां पर स्कूल प्रशासन ने जो सब है सरकार की तरफ से जो कार्रवाई हुई, उप मुख्यमंत्री ने कहा कि फास्ट ट्रैक कोर्ट होगा, इनको सस्पेंड कर। सस्पेंशन क्यों, इन पे केस क्यों नहीं चलता? और स्कूल की मान्यता रद्द होना चाहिए, पूरे स्कूल को बंद करना चाहिए सील, तब ये सुधरेंगे, वरना ना ये सबसे कुछ नहीं होने वाला है छोटी मोटी चीजों से। तो देख लीजिए, आप आज भी चुप रहते हैं या फिर आप कुछ इस पर बात करते हैं, कम से कम अपनी आवाज तो उठाओ यार। तुम्हारे घर में भी तुम्हारे नाती पोते, तुम्हारे बच्चे, अगर आज आप कुछ नहीं बोलोगे तो मालूम क्या होगा, मैं बताता हूं। क्योंकि इससे मन इस बात की कोई सजा तो कड़ी है नहीं ना, कानून बहुत कड़े कड़े हैं, लेकिन सजा कितनी जल्दी होती है। नंबर एक, आज एक जिसपे मैं अगला वीडियो करने वाला हूं वो है बत्तीस साल बाद छह लोगों को सजा हुई है अब अजमेर कांड में, जिसमें सौ से ऊपर बच्चियों के साथ दुराचार हुआ था और बड़े-बड़े सीनियर ब्यूरोक्रेट्स के भी उसमें से बच्चे थे, वो दबा गया था। बहुत बड़ा एक वो कांड है उन्नीस सौ बानवे का जो अजमेर कांड है। क्यों बत्तीस साल लग जाएंगे? ये कौन सा कानून? फिर तो देखिए, फिर ना लोग अपने हाथ में लॉ एंड ऑर्डर, जैसे अभी पत्थर चलाने वाले, उन लोग के लिए संदेश यह है कि आप पत्थर चला नहीं सकते हो। पुलिस का आपको जो विरोध है शांतिपूर्ण हो सकता है, लेकिन आप पत्थर ही चलाने लगोगे तो उल्टा केस आप पे होगा। तो जो कानून के तरीके से जो चीजें हैं वो, वो करना चाहिए। और जो कुछ लोग उसमें उपद्रवी भी समझ में आ रहे हैं, क्योंकि पत्थर फेंकने की स्टाइल से पता चलती है क्यों अच्छा खासा जब उस पर कानून की तरफ से कुछ हो सकता है। तो ये बदलापुर में जो लोग हैं उनके लिए जिम्मेदारी है कि जरा मुझे इस स्कूल की भी डिटेल दीजिए, इनके लोगों की भी डिटेल दीजिए, मैं भी पता करूंगा अपने स्तर पर। और आप जरा लिखिए, इनकी ना पूरी कोशिश करेंगे कि इनका स्कूल अगर बंद नहीं होता है तो फिर आप और हम सब फेल हो गए हैं, पीछे पड़ना पड़ेगा, किसी चीज के पीछे पड़ेंगे तभी कुछ हो पाएगा, वरना क्या आपने सिर्फ कर दिया तो स्कूल की मान्यता रद्द होना चाहिए। पूरे स्कूल के प्रिंसिपल, स्टाफ सब पर एक क्रिमिनल केस चलना चाहिए। और थर्ड, जिनने ये दुष्कर्म किया है वो सुरक्षाकर्मी जो भी है उसको जो सबसे कठिन वो सोच सकता है सजा, कानून के हिसाब से महाराष्ट्र सरकार को इसमें पार्टी बनके उसको सजा दिलवाना चाहिए, तभी कुछ निदान होगा। वरना देखिए वादों का अब भरोसा नहीं रह गया किसी के भी हो, चाहे वो भाजपा की सरकार हो, कांग्रेस की सरकार हो, टीएमसी की सरकार हो, आम आदमी को वादे नहीं, कार्रवाई करके दिखाइए, चाहे आप कोई भी पार्टी हो और कोई भी हो। वंदे मातरम।